सो गाइस बात कर लें अगर Redmi Smart Band Pro के tips and tricks की, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ tips and tricks जो देने वाला हूँ वो काफ़ी अमेजिंग है, तो is video को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले ट्रिक्स की अगर हम लोग बात कर लें तो Xiaomi के Redmi Smart Band Pro के अंदर में एक जो फीचर्स मिलता है ब्लूटूथ का, वो काफ़ी अमेजिंग है। अब ब्लूटूथ में सिंपल आप लोग समझते होंगे भाई ब्लूटूथ कनेक्ट का नहीं, यहाँ पर जो है ब्लूटूथ के अंदर में जो है डिसकनेक्शन अलर्ट करके एक ऑप्शन दिखता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डिसकनेक्शन अलर्ट करके एक ऑप्शन दिखता है। काफ़ी बार होता है क्या, क्या है भाई कि आपका फ़ोन कहीं और रखा हुआ है और आप जो है थोड़ा दूर चले गए तो आपका स्मार्ट बैंड जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर अगर आप लोग इसे जो है वो इनेबल कर देते हो तो जब भी आप अपने फ़ोन से ब्लूटूथ को जो है भाई ऑफ करोगे तो उसके बाद क्या हो जाएगा, या ब्लूटूथ से ऑफ करोगे या आपका Xiaomi band जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो आपको एक अलर्ट मैसेज देखने को मिलेगा। मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं जो है आप लोगों को दिखा देता हूँ कि जैसे ही मैं ब्लूटूथ को जो है यहाँ पर ऑफ करूंगा तो यहाँ पर जो है एक जो है देख सकते हैं डिस्कनेक्ट करके जो है एक ऑप्शन आ गया कि आपका जो ब्लूटूथ है वो डिस्कनेक्ट हो गया है। और ये जो फीचर्स है ये आपके नोटिफिकेशन में काफ़ी काम आने वाला है, क्योंकि यार काफ़ी बार ऐसा होता है ना कि नोटिफिकेशंस कुछ आए हुए हैं फ़ोन में, फ़ोन हमारा दूर रखा हुआ है और बैंड में भी मुझे पता नहीं चला कि कॉल आ रहा है या मैसेज आया है किसी का। तो ये फीचर काफ़ी अमेजिंग है और वाइब्रेशंस भी इतना होता है भाई कि आपको पता चल जाएगा, तो फिर आप जो है उस रेंज के अंदर में जाकर के जो है वो कनेक्ट कर लोगे अपने ब्लूटूथ को काफ़ी आसानी से। तो ये यार काफ़ी सही चीज़ मुझे लगी। आप लोगों को कैसा लगा ये वाला ट्रिक्स नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बेसिकली ये फीचर होता है भाई, ट्रिक्स क्या होता है, फीचर होता है। अब एक और फीचर्स जो है इसके अंदर में दिया गया है वो डिस्प्ले के अंदर में दिया गया है। अब यहाँ पर एक फीचर है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जिसको लेकर के भाई इस ब्रांड ने काफ़ी अमेजिंग चीज़ें की हैं। काफ़ी सारे स्मार्ट बैंड के अंदर में ये ऑप्शन नहीं मिलता ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। अब इससे क्या होगा भाई कि आपका जो स्मार्ट बैंड है वो हमेशा जो है ऑन ही रहेगा, मतलब ऑफ नहीं होगा, यानी कि स्क्रीन जो है वो गायब नहीं होगी। मान लीजिए ये वाली जो स्क्रीन है तो यहाँ पर मैंने ट्वेंटी सेकंड का लगा के रखा है, तो ट्वेंटी सेकंड के बाद ये स्क्रीन ऑफ हो जाती थी तो पूरा ब्लैंक हो जाता था। बट अब ऐसा नहीं होगा, आपके जो है स्क्रीन पर जो है वो टाइमिंग आपको शो होती रहेगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये टाइमिंग ऑलवेज जो है वो शो होती रहेगी। 11:50 फ्राइडे 25 को मैं शूट कर रहा हूँ, तो ये जो है ये आपको हमेशा शो होती रहेगी। तो ये फीचर यार मुझे काफ़ी सही लगा, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट फीचर्स की तरफ। तो नेक्स्ट जो फीचर है वो भी यार काफ़ी अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि यार काफ़ी सारे लोग क्वेश्चनिंग कर रहे थे कि भाई यहाँ पर जो है मेरे स्मार्ट बैंड के अंदर में मैं अपनी फोटोज़ को लगाना चाहता हूँ, मेरे पास जो मेरी गैलरी में फोटो है वो लगाना चाहता हूँ। तो इसके लिए बेसिकली क्या करना है आपको, सबसे पहले जो है भाई अपने जो है Xiaomi Wear applications के अंदर में चले जाना है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो है आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले आपको कनेक्ट कर लेना है भाई, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को डिस्प्ले का ऑप्शन मिल गया, डिस्प्ले के ऊपर में जाना, यहाँ पर आप लोग जो है ऑनलाइन के ऊपर में क्लिक कर देना। जब आप लोग ऑनलाइन के ऊपर में भाई क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, इसे मैं साइड में रख देता हूँ। ऑनलाइन के ऊपर में क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर एक फोटोज वाला ऑप्शन आएगा, इसमें से किसी के ऊपर भी टैप कर देना तो यहाँ पर इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा।
यहाँ पर आप लोगों को एक प्लस का ऑप्शन दिखेगा। इस प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करना तो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। गैलरी के अंदर से भाई आप क्या करना कि यहाँ से जो है आप अपनी फोटोज़ चूज़ कर लेना। फॉर एग्जांपल that मैंने ये वाली फोटोज़ चूज़ कर ली तो यहाँ पर आ गया। इसे जो है आप जूम इन या जूम आउट वगैरह कर सकते हो अपने नीड के अकॉर्डिंग, जो भी आपको करना। मैंने इतना से कर रखा है भाई, ठीक है। तो ये मैंने ओके कर लिया, तो ये यहाँ पर आ गया। इसके बाद आप और भी कर सकते हो, पाँच छः फोटोज़ को सिलेक्ट कर सकते हो, तो वो फोटोज़ जो है वो यहाँ पर जो है वो आती रहेगी। तो इसके बाद मैं यहाँ पर से इसे जो है वो अप्लाई कर लेता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर डाउनलोड का बताता है भाई कि ये जो है वो डाउनलोड होगा। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है और काफ़ी आसानी से ये डाउनलोड हो जाता है। उसके बाद दिखाता हूँ। सिंपली काफ़ी आसानी से जो है आप लोग कोई भी फ़ोटोज़ वगैरह को जो है वो यहाँ पर जो है डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। यानी कि गैलरी के अंदर से ही आप अपनी फ़ोटोज़ को जो है वो अप्लाई कर लोगे अपनी स्मार्ट बैंड के ऊपर में, और स्क्रीन पर कैसा दिखेगा वो भी यहाँ पर शो हो जाता है। तो यहाँ से जो है सिंपली जो है ये अप्लाई हो चुका है और देख सकते हो भाई अब जो है हमारे वॉच के ऊपर में मेरी जो फ़ोटोज़ है वो आ चुकी है और काफ़ी अमेजिंग लुक लग रहा है भाई। आप लोगों को कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप कोई भी फ़ोटोज़ जो है वो लगा। आप लोगों को कैसा लगा ये वाला ट्रिक्स नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलिए चलते हैं हमारी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। नेक्स्ट जो ट्रिक है वो भी काफ़ी अमेजिंग होने वाली है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है भाई, सेटिंग के अंदर में चले जाना है। देख लीजिए हम लोग यहाँ पर सेटिंग के अंदर में चले जाते हैं। सेटिंग के अंदर में जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आप लोगों को मिल जाता है पिन का। सेट पिन के ऊपर में भाई क्लिक कर लेना। यहाँ पर अब वन टू थ्री फोर मैंने फोर कर लिया, फिर one two three four four करके मैंने सेट कर दिया है पिन को। इससे क्या होगा भाई कि जब भी यार मैं अपने फ़ोन वॉच को, स्मार्ट वॉच को रख देता हूँ और ये जो है मैं अगर चाहूँगा कि खोलूँ इसे तो मुझे जो है ये पासवर्ड डालना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ जो है मैं इसे एक्सेस नहीं कर पाऊँगा।
कोई।
एक्सेस ना कर सके तो इसके लिए ये पिन लगा करके रखना। तो जब भी यार आप लोग इसे एनेबल करना चाहोगे तो आपको पिन डालना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोग एक्सेस कर पाओगे। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट फीचर्स की तरफ। सो गाइस नेक्स्ट जो Xiaomi ने बताया भाई यहाँ पर three auto detect workout modes हैं। अब यहाँ पर जो है Xiaomi की तरफ से भाई MI band की तरफ से तीन जो है वो ऑटो डिटेक्ट वर्कआउट मोड मिल जाते हैं, और वो क्या है तो इसके लिए हम लोग चाहते हैं सेटिंग के अंदर में भाई, सेटिंग के अंदर में यहाँ पर हम लोग चले आते हैं, देख सकते हैं। सेटिंग के अंदर में जाने के बाद आप लोगों को वर्कआउट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को तीनों को ऑन कर लेना है, ऑटो डिटेक्ट का, ऑटो डिटेक्ट रनिंग वॉकिंग। तो इससे क्या होगा ना, ये आपका कंटिन्यूसली जो है वो ऑटो डिटेक्ट करता रहेगा। तो ये सारे जो फीचर्स है भाई मुझे काफ़ी अमेजिंग लगे। आपको कैसे लगे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि भाई मुझे वर्कआउट को एक्स्ट्रा ऐड करना है तो उसके लिए क्या करें, तो उसके लिए भाई वर्कआउट मोड में आना, सबसे नीचे आना, यहाँ पर ऐड और रिमूव का एक ऑप्शन होगा, तो ऐड के ऊपर में चले जाना। अगर आप वाटर स्पोर्ट्स करते हो तो सेलिंग वगैरह को यहाँ से जो है वो ऐड कर सकते हो। इसके ऊपर में क्लिक करना तो वो जो है वो ऐड हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर पूल स्विमिंग वगैरह आ चुका है और यहाँ पर वाटर पोलो जो है वो ऐड हो चुका है। और इसी तरीके से हटाना चाहते हो तो ये हट भी जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप काफ़ी आसानी से इन सभी फीचर्स का अपने Redmi Smart Band Pro के अंदर में भाई यूज़ कर सकते हो। तो आप लोगों को ये video कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और कोई क्वेश्चंस होगा तो वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग video में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।